पंचायत चुनाव की सिलसिला शुरू है। तीन चरणों का चुनाव संपन्न हुआ है।
संपन्न हो आज काउंटिंग
आज संडे है और आज संडे के दिन तीसरे चरण के मतदान का मतगणना है। किसी को मिलेगा खुशी तो किसी को मिलेगा गम, कहीं होगा धूप तो कहीं होगा छांव।
उसको मिलेगा गम, होगा छाँव।
लेकिन अभी तीन चरणों के बाद चौथा चरण, पांचवा चरण, छठा चरण, छठे चरण तक का Namankan, यानी छठे चरण का Namankan जारी है। कल तक, सोमवार तक छठे चरण का Namankan होगा, यानी छठे चरण की तैयारी अंतिम चरण में है मतदान कराने के लिए।
कल तक।
लेकिन हमारे कुछ वैसे व्यूअर्स हैं अभय जी, जिनके मन में अभी भी काफी प्रश्न हैं,
जी जी जी। नहीं, और उनका भी Namankan बाकी है, अभी एनआर भी नहीं कटवाए हैं वैसे।
एनआर भी नहीं कटवाए हैं, तो बहुत सारी समस्या हमारे व्यूअर्स के पास हैं।
हाँ।
करीब हम लोग लगते हैं कि तीन माह से पंचायत चुनाव संबंधी जानकारी उपलब्ध करा रहे हैं।
हम्म, लगभग और आप लोगों का बहुत प्यार मिला है कि यह चैनल की इतनी विश्वसनीयता बढ़ी है कि पूरे बिहार में हम समझते हैं कि पंचायत चुनाव से के इंटरेस्ट रखने वाले सारे लोग इस चैनल पे आते हैं।
हम्म। और दूसरी बड़ी खबर आपके लिए खुशखबरी है कि पंचायत चुनाव को लेकर आपकी अपनी चैनल Thoktantra और मगध संवाद सबसे आगे है जानकारी देने में।
बिल्कुल जानकारी देना।
आपको जानकारी वीडियो के माध्यम से भी, अन्य सोशल मीडिया के माध्यम से भी, फेसबुक पर भी हमारी उपलब्धता होती है और बहुत सारे लोग हमारे हम लोगों के पास कॉल करके जानकारी लेते हैं।
हम्म,
लेकिन दुख तब होता है अब है जब लोगों से पूछते हैं कि आपको नंबर कहाँ से प्राप्त हुआ, तो उनको यह भी जानकारी नहीं होती है कि किस चैनल से हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> किस चैनल से?
और हम कोशिश करते हैं कि चैनल की जानकारी देने पर उन्हें हम अवश्य जानकारी उपलब्ध कराते हैं।
अवश्य अवश्य जानकारी देते हैं।
तो चलिए मुद्दे पर आते हैं। आज है संडे और Sunday comment box, Sunday panchayat comment box, panchayat चुनाव से संबंधित अगर आपके मन में कोई प्रश्न आया है तो उसका जवाब आज देते हैं हम लोग।
box में देते हैं हम लोग।
लोगों से भी जवाब लेते हैं, हमारे सीनियर से भी जवाब लेते हैं, कई लोग सामने आते हैं वो आपके जवाब मिलते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सबसे पहला प्रश्न है किनका है सर?
ये बीरबल जी का है।
बीरबल जी का है। सर मेरा नाम Voter_list में सीरियल एक है 2019 और दूसरा है नाम सही है 2025, कौन सा 225 कौन सा सीरियल भरूंगा सर प्लीज बताएं सर, 219 या 225?
जी। हम्म, हाँ। आ, बीरबल जी आपका इनका प्रश्न पहले समझ लीजिए कि इनको दो जगह नाम आ गया है एक ही Voter_list में, एक 219 पर और 225 पे, जबकि 219 पर इनका नाम गलत है और 225 वाला सही है।
अच्छा बिल्कुल। हम्म।
तो जो सही नाम है उससे भरिए आप।
हालांकि इनको एक जगह नाम को कटिंग करवाना चाहिए था, हालांकि पंचायत चुनाव के बाद इस पर लगकर एक ही जगह पर मतदाता सूची में नाम होना चाहिए।
हाँ वो तो कटना वो कट जाएगा वो। हम्म। हाँ हाँ।
अगला कमेंट जो है वो किए हैं एमडी शाकिल। अब है जी आरक्षण सीट किसको कहता है, आरक्षण पिक्चर मतलब क्या है?
हम्म जी जी।
आ, आरक्षित सीट, इनका सवाल मतलब जो भी लिखे हैं इनका सवाल, इनका सवाल यह है कि आरक्षित सीट किसको कहते हैं, और कुछ है आरक्षण पिछड़ा शायद लिखना चाह रहे होंगे कि आरक्षण पिछड़ा क्या होता है।
हम्म।
देखिए, पंचायत चुनाव में आरक्षण की व्यवस्था लागू है। जिस सीट के आगे लिखा हुआ, जिस निर्वाचन क्षेत्र की संख्या के आगे लिखा होगा आरक्षित महिला, आरक्षित अनुसूचित जाति, आरक्षित पिछड़ा वर्ग, तो उसी को आरक्षण कहते हैं कि उसमें पिछड़ा वर्ग के अलावा कोई नहीं लड़ पाएगा, महिला के अलावा कोई नहीं लड़ पाएगा, उसी को आरक्षण कहते हैं। आरक्षण, आरक्षण का ही तो पूरा खेल चल रहा है।
बिल्कुल बात सही है।
हम्म।
और एक रीता मैम का सवाल है कि सर हम आपसे कुछ एक खास बात करना चाहते हैं पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई, आप अपना नंबर, तो नंबर तो स्क्रीन पर चलते ही रहता है, लेकिन सोनम जी का है और इनका भी है, दोनों का सवाल है कि हम कुछ पर्सनली आपसे बात करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर नंबर आते रहता है, उस नंबर पर कोशिश कीजिए कि 12 से 2 के बीच में ही, 12 बजे से 2 बजे के बीच में ही यह जरूर बताइए कि आपको ये नंबर Thoktantra से उपलब्ध हुआ या मगध संवाद से।
हम्म। चलते रहता है ना। सोनम जी का सवाल है, सोनम जी का। हम्म। दो बजे के बीच में।
अगर चैनल का नाम नहीं बताते हैं तो आपका सवाल का जवाब नहीं मिलेगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल नहीं मिलेगा,
और सवाल करने से पहले दोनों चैनलों को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
बिल्कुल कर ले वैसे, और पसंद लाइक भी कीजिए और लोगों को बताइए भी।
उसके हाँ, तो ऑफिस का नंबर मैं आपको बता देता हूँ पुनः, जो स्क्रीन पर आता भी है, और ऐसे भी निन्यानवे चौंतीस पैंतालीस डबल जीरो बीस है, यानी nine nine three four four five double zero two zero.
हाँ हाँ हाँ। बीस Two zero बिल्कुल।
तो इस नंबर पर हम लोग उपलब्ध रहते हैं, लेकिन 12 से 2 के बीच में ही बात करें। बहुत सारे लोग हैं सुबह 5 बजे फ़ोन कर देते हैं, रात में कर देते हैं 11 बजे, तो यह कोई मतलब नहीं हुआ, हम लोग को भी काम करना होता है।
रात में करते हैं ग्यारह बजे
तो चलिए अगला सवाल लेते हैं एमडी शाकिल जी का। सर यह Voter_list को जोड़ा है बीएलओ, दल बदल कर देता है, तेरह ऑब्लिक चौदह में, तेरह चौदह, चौदह तेरह में इसे बहुत परेशानी होता है।
जी। चौदह तेरह चौदह में चौ
आदमी स्पेशल चुनाव आयोग को रोकना चाहिए, दल बदल, दल बदल नहीं होना चाहिए।
नहीं देखिए शकील जी, आपका अब सही सवाल है कि जो बी एल ओ से इधर उधर हो जाता है, और स्पेशली आप कह रहे हैं कि चुनाव आयोग का कर्मचारी ही यह काम करे।
हम्म।
खैर अभी जो शिक्षकों को बी एल ओ बना दिया जाता है और उसका काम दिया जाता है, तो जो काम लिया जाता है इनसे जानबूझ के कोई नहीं करता है। ये तो यहाँ से फिर मैनुअली देते हैं, फिर वहाँ कंप्यूटर पे चढ़ता है, तो वहाँ एक कर्सर इधर उधर होता है तो दूसरे पंचायत में दूसरे, दूसरे वार्ड में चला जाता है। खैर अभी बहुत सुधार होने की आवश्यकता है, और आपका जो सुझाव है कि चुनाव आयोग का व्यक्ति ही काम करे, इसको हम मांग करेंगे।
नहीं सर, इसमें जो है चुनाव संबंधी जो भी व्यक्ति काम करता है वो चुनाव आयोग का ही आदमी होता है।
हाँ बिल्कुल है, चुनाव आयोग कोई कर्मचारी नहीं,
जैसे जिला निर्वाचन पदाधिकारी पदेना वह डीएम होते हैं, प्रखंड पदाधिकारी प्रखंड निर्वाचन पदाधिकारी होते हैं।
डीएम होते हैं।
तो इस समय जो है वह निर्वाचन आयोग के ही आदमी हो जाते हैं।
और
तो बीएलओ भी जो है वह शिक्षक मुख्य रूप से होते हैं, तो वह भी इस समय निर्वाचन आयोग के, और जानबूझकर बीएलओ कोई गलत नहीं करते हैं।
जानबूझ के कोई बदला नहीं।
हो सकता है टाइपिंग मिस्टेक वगैरह वहाँ, लेकिन आपके यहाँ से जो बीएलओ भर के देते होंगे वह गलत कभी नहीं करेंगे, क्योंकि उनके ऊपर जांच कई बार होती है।
नहीं, नहीं। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
अगला क्वेश्चन है गौतम कुमार जी का, वार्ड में जो वार्ड सचिव है वो पुराना वाला रहेगा या नया वाला? यह सवाल जो है अब है जी, अक्सर लोग पूछ रहे हैं और टेंशन भी बना हुआ है, इसको मेंशन कैसे होगा कि जो पहले से बना हुआ।
वाह।
एक लोग, एक व्यक्ति हमारे एक व्यूअर से कह रहे हैं कि सर हमारे वार्ड में या किसी दूसरे वार्ड में जो है एक वार्ड सदस्य चुनाव हारने वाला है, कारण वार्ड सचिव के कारण, तो वैसा भी खोपड़ा मिल गया कि उसको लेकर बैठ गया, तो हम चाहते हैं कि वैसे वार्ड सचिव को न रखें।
जी। जी। हाँ। जी।
तो प्रश्न जनरली यह है कि वार्ड सचिव जो पहले से चुना गया है वही रहेगा या अपने से हम चुन सकते हैं या कोई प्रक्रिया के तहत चुन सकते हैं?
हम्म। देखिए, हम जो भी बात करेंगे नियम के अनुसार करेंगे। वार्ड सचिव जो चयन दो साल के लिए हुआ था सब लोग जानते हैं, लेकिन कार्य पूरा नहीं होने के कारण पूरा वो वो काम कर रहे हैं, पूरे पाँच साल तक काम किए। और नई जब व्यवस्था लागू होगी तो नई वार्ड सभा हो जाएगी, तो नई नई वार्ड सभा अपना वार्ड सचिव चुन सकता है, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है।
प्रक्रिया करनी होगी,
प्रक्रिया जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया करनी होगी, वार्ड सभा लगाना चुनाव के बाद ही होगा।
लेकिन यह चुनाव के बाद ही होगा। अच्छा, तो एक चीज और बताइए कि तीन चरणों का चुनाव हो गया, आज तीसरे चरण का मतगणना है, तो क्या जो अभी मुखिया चुन के चुना गए हैं दो चरणों का, उनका कार्य शुरू हो गया,
जी जी जी। जी जी जी। नहीं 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 नहीं, अंतिम चरण का जब चुनाव मतगणना होके उसके बाद ही शपथ ग्रहण किसी का होगा।
यानी कि शपथ ग्रहण सबके एक डेट में होगा?
हाँ, इंतजार करना होगा, चुनाव तो जीत लिए।
माने जीत भी गए हैं लेकिन फिर भी अपने दायित्व के लिए अपना जो उनको भार मिलेगा, अधिकार मिलेगा, उसके लिए अभी दिसंबर तक का इंतजार करना होगा, बारह तारीख के बाद ही कुछ होगा।
हाँ हाँ, इंतजार करना पड़ेगा, बिल्कुल कुछ होगा।
कुमार सन्नी लिखते हैं, Voter_list में पहले से डबल नेम था, अब वह सिंगल नेम आया है, और जोड़ा क्या लिखे हैं, जो जो नाम आया उसमें गलत है आया है, और आधार कार्ड में, माने इनका कहने का मतलब है कि जो लिस्ट में नाम है वो अलग है और आधार कार्ड में कुछ और है।
डबल नाम था। जी जी, जो नाम आया है उसमें गलत है, गलत है। पास हाँ है, गलत है। आधार कार्ड, स्कूल सर्टिफिकेट और में है। तो इसके लिए तो बहुत बार हम लोगों ने बताया है कि जो Voter_list में नाम है उसी के अनुसार आपका Namankan होगा।
हाँ,
और लेकिन Namankan करने आप जाते हैं तो एक पर्ची देते हैं, पर्चा, हाँ, एनआर के लिए आपको एक सबूत देना होता है, वोटर आईडी या आधार कार्ड देना होता है, उसी से देख के अगर वो आपके पास नहीं है तो Voter_list का जो है ना कॉपी लेके जाइएगा और उसी नाम से कटवा लीजिएगा।
पर्चा कटता है एनआर कॉपी लेके जाइए। तो इसके लिए करना क्या होगा कि आपका जो Voter_list में नाम आया है, चाहे सुनील के जगह पर सनील आ गया है, सन्नी के जगह पर सन आया है, तो आपको सन के नाम से ही एनआर कटवाना होगा, यानी पर्चा कटवाना होगा।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ भैया। हाँ,
और जो वोट,
एफिडेविट देते हुए उसको सुधार करके फिर आप Namankan।
हाँ, एफिडेविट में यह दर्शाना होगा कि हमारा Voter लिस्ट में नाम सन है और जबकि मेरा रियल नाम सन्नी है, जो आधार कार्ड में भी सन्नी है, इसको देना, और दोनों एक ही व्यक्ति है, और दोनों एक ही व्यक्ति है, इसको देना होगा।
हाँ। हाँ, एक मतलब राम राम बाबू जी हमसे बात करते थे। बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन सारा चीज जो है आपका Voter_list के अनुसार ही बनेगा।
हाँ, उम्र भी सब सब।
चुनाव चिन्ह भी जो आएगा और जो आपका चुनाव चिन्ह पर नाम लिखा रहेगा Voter_list वाला ही रहेगा।
और Voter_list वाला
अगला है शिवनाथ दास जी का, प्रणाम सर, वोट लिस्ट में उम्र 40 है और आधार कार्ड में उम्र 30 है और स्कूल सर्टिफिकेट में उम्र 26 है।
<laughs>
कृपया यह सर यह बताएं कि मैं वार्ड सदस्य का नामांकन किस उम्र से कराया जाए और सर नॉमिनेशन हो सकता है या नहीं, इसका कोई समाधान बताएं। तो ऐसे तो सर 21 वर्ष के बाद आप फ्री हैं कराने के लिए, लेकिन इसकी
कर सकते हैं, लेकिन आप Voter_list से ही करेंगे।
हमने पहले भी बताया कि जो भी चीज है तमाम चीजों को Voter_list से ही आपको करना है, क्योंकि यहाँ मान्यता जो है Voter_list से ही है।
जी जी। चुनाव मतलब Voter_list
आपका स्कूल सर्टिफिकेट से उसमें कोई मतलब नहीं है।
नहीं है, नहीं है।
लेकिन अगर दो तरह का नाम अगर रहता है तो ये आपको घोषणा करना होगा कि अभय कुमार और सुनील कुमार दोनों एक ही नाम है।
दो तरह का नाम हो चाहे दो जगह नाम है, उस समय भी आपको।
हाँ, राजू कुमार का एक सवाल है सर, सर अगर एक ही प्रत्याशी दो बार नॉमिनेशन फॉर्म फिलअप करता है तो क्या उससे दो नाजीर रसीद कटाना पड़ेगा?
बहुत ही नॉलेजेबल सवाल है, बहुत ही बढ़िया सवाल यह है।
हम्म,
देखिए, दो सेटों में, दो बार नहीं कहिए, दो सेटों में आप नामांकन कर सकते हैं। तो दो सेट में नामांकन करना है तो नाजिर रसीद एक ही कटेगा, बाकी जितने भी कागजात है उसका फोटो कॉपी ही लगेगा। और इसका फायदा यह, यह होता है कि कहीं कंफ्यूजन किसी को है कि नाम सन्नी कुमार है और सन कुमार हो गया, तो फिर दोनों नाम से एक, एक, एक प्रति में सन कुमार और एक प्रति में सन्नी कुमार के नाम से नॉमिनेशन डाल सकते हैं। अगर उनका सन्नी कुमार वाला पास हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो ये इनका कहने का मतलब ये भी तो हो सकता है कि हम एक व्यक्ति हैं, हम वार्ड नंबर 3 से भी नामांकन करना चाहते हैं और 4 से भी करना चाहते हैं
हाँ, और ऐसी परिस्थिति में अगर दो निर्वाचित क्षेत्र से प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र दो हो गई, जैसे एक, एक वार्ड नंबर तीन है, वार्ड नंबर चार, तो दोनों के लिए नाजिर रसीद कटवाना पड़ेगा।
और अलग-अलग दो बार जाकर हम नॉमिनेशन करेंगे तो,
अलग अलग तो रसीद कटवाना ही होगा।
तो अलग-अलग जब करेंगे तब दो बार कटवाना पड़ेगा, अलग-अलग के बार बार के बार बार।
हाँ, अलग, हाँ, लेकिन एक ही प्रदेश प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र में आपको दो सेट में आप नामांकन दाखिल करते हैं, तब उसमें एक ही नाजिर रसीद।
हाँ, तो एक ही प्रक्रिया होगी।
हाँ।
लेकिन आज हम सोचे कि आज जाके हम करके आए और उसमें लगता है कि कोई गड़बड़ेशन हो गया है, फिर से हम दूसरा जाके करेंगे तो नहीं कर सकते, करिएगा भी तो अलग से कटवाना होगा,
हाँ। हाँ, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते, नहीं नहीं कर ही नहीं सकते हैं ना, फिर कैसे कर, फिर कैसे कटेगा?
फिर नहीं कर सकते। अच्छा, तो उसमें इस तरह का है। दूसरा है पवन पासवान जी का कि प्रसाद जी हैं, कुछ कटा हुआ है।
हाँ,
सर दोबारा इलेक्शन करवाने का प्रोसेस क्या है? अगर चुनावों में या वोटिंग में कोई गड़बड़ी हो तो या EVM के साथ छेड़छाड़ का संदेह हो तो आपसे विनती है कि इस पर हमें सलाह दें सर जी।
पवन कुमार जी, बहुत बढ़िया सवाल है और इस पर हम लोग एक अलग से वीडियो बना रहे हैं, अलग से इस पर वीडियो बना देंगे कि अगर आप संतुष्ट नहीं है चुनाव परिणाम से, प्रत्याशी को आपको हटाना है या फिर दोबारा काउंटिंग करवाना है तो उस काउंटिंग के लिए तो आप जानते ही हैं, वहाँ वहीं पर आपको करना है जहाँ पर काउंटिंग हो रहा है वहीं पर। और आपको संदेह है कि छेड़छाड़ है तो चुनाव आयोग के पास टोल फ्री नंबर है, वहाँ पे आप कंप्लेन कर सकते हैं। अब उसके बाद सारी प्रक्रिया पूरी हो गई, उसके बाद अगर हटाना है तो उसके लिए एक अलग से वीडियो हम लोग बना देंगे।
बनाएंगे। और वैसे भी जहां पर अगर कमी बुझाता है तो वहीं पर कंप्लेंट ठोकना चाहिए, और ज़्यादा अगर कुछ है तो आप कोर्ट जा सकते हैं, आप निर्वाचन आयोग के पास में टोल फ्री नंबर पर बात कर सकते हैं, उसके वेबसाइट पर आप मैसेज कर सकते हैं।
कंप्लेन वहीं पर करना चाहिए, बिल्कुल मैसेज कर सकते हैं।
लेकिन अब सारा चुनाव अगर प्रक्रिया समाप्त समाप्त हो गया है और बाद में आपको लगता है कि गड़बड़ी हुआ है तो सारा चीज़ तो भी तो जैसे उस समय EVM प्रोसेस बहुत बड़ा अलग हो जाएगा।
तब फिर वो प्रोसेस अलग हो जाएगा, अलग हो जाएगा, बिल्कुल अलग हो जाएगा।
चलिए अगला सवाल है, जल्दी जल्दी ले लेते हैं। विकास कुमार कह रहे हैं कि इस वीडियो में EVM है सर, क्या EVM इसी तरह रखा जाए रहेगा? लेकिन सर इस पे पांच घर बनाया है, घर बनाया गया है, पांच घर क्या है?
पांचवा घर क्या है?
हम्म।
आप बिल्कुल इसी तरह से EVM रहेगा, जिस कलर का बॉक्स है और जैसे रखा हुआ है उसी तरह से EVM रहेगा।
हाँ सर, देखिए इसमें बताते हैं, सबसे पहले घुसिएगा प्रवेश द्वार, दो द्वार वहां बनाए जाएंगे, प्रवेश द्वार और निकास द्वार।
निकास द्वार।
जैसे प्रवेश द्वार से आप प्रवेश कीजिएगा तो सबसे पहले वार्ड सदस्य के EVM से दर्शन होगा, दूसरा मुखिया का होगा, तीसरा और तीसरा जो है आपको पंचायत समिति से होगा, और चौथा जो है जिला परिषद से, और चौथा जो घेराबंदी है जिसको आप घर कर रहे पांचवा पांचवा जो घर कह रहे हैं वह रहेगा पंच साहब के लिए और सरपंच साहब के लिए, जहां EVM नहीं होंगे, बल्कि आप बाहर से जो थ्री नंबर के जो पदाधिकारी हैं वो आपको बैलेट पेपर जो देंगे उसको लेकर वहां पर लगाकर और मोड़कर और नीचे रखा हुआ रहेगा बैलेट बॉक्स, है ना, तो उस बॉक्स में दोनों को पांच बैलेट बॉक्स का यानी कि सरपंच साहब का और पंच साहब का है।
रंग बता दीजिए। पांचवा, पांचवा। पांच पांच बैलेट पेपर। बॉक्स, उसी बॉक्स में डाल देना है। पांचवा घर बैलेट बैलेट बॉक्स का है, पंच साहब का, ठीक है।
छह पदों के लिए यहाँ चुनाव रहे। पहला पर देखना है वार्ड, मुखिया, पंचायत समिति और जिला परिषद।
जिला परिषद
रंग से लिखा हुआ भी रहेगा वार्ड सदस्य, मुखिया, पंचायत समिति और जिला परिषद और सरपंच साहब और पंच पर लिखे, अगर पढ़े लिखे होंगे तो आप पढ़ के अपने दे सकते हैं।
परिषद दे सकते हैं।
और चुनाव चिन्ह रहेंगे EVM पर और उनका नाम रहेगा, फोटो नहीं रहेगा इस बार।
EVM नाम रहेगा, फोटो नहीं रहेगा।
तो ये हम हमें उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि विकास कुमार जी इस बात को समझ चुके होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
अगर समझ चुके होंगे तो कमेंट करके आप भाई बताइएगा कि हम समझ चुके हैं, नहीं समझोगे तो फिर कहिएगा, फिर हम ठोकेंगे।
बिल्कुल बताइएगा।
अगला एर राज जी लिख रहे हैं, नमस्कार सर, सरकारी कर्मचारी अपने परिवार वालों के लिए चुनाव प्रचार करे तो उसका क्या उपाय है, कृपया कमेंट करके सुझाव दे, बहुत जरूरी है।
अगर कोई सरकारी कर्मी है और चुनाव प्रचार कर रहा है चुनाव देखिए, अगर अगर बातचीत कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर चुनाव प्रचार पर्चा बैनर के साथ अगर घूम रहा है, प्रचार में जा रहा है, तो तत्काल वो नहीं करे और इसकी शिकायत आप निर्वाचित अधिकारी से कर सकते हैं। प्रखंड निर्वाचित अधिकारी से शिकायत कीजिए और कुछ आपके पास साक्ष्य है तो साक्ष्य प्रस्तुत करते हुए शिकायत कर दीजिए। और फिर
और रही बात सर कि अगर वो पंचायत का मतदाता है, उसी पंचायत के लिए कर रहा है, और तो अपने परिवार के लिए तो वह जाकर समझा बुझा सकता है, कह सकता है, हाँ पर्चा वगैरह लेकर बैनर पोस्टर के साथ में माइक लगाकर वह नहीं बोल सकता है।
पर्चा बैनर नहीं ले सकता है, बैनर पोस्टर नहीं जा सकता।
वह भी वहाँ का मतदाता है, वोट देने का अधिकारी है। सरकारी कर्मियों को भी इस बार दिया गया है पंचायत चुनाव में कि जिस जगह से, जिस पंचायत से, जिस प्रखंड से हैं वहाँ चुनाव नहीं होगा, प्रचार नहीं करना है आपको, नहीं करना है।
नहीं नहीं देखिए, चुनाव प्रचार नहीं करना है, चुनाव प्रचार नहीं करना है।
अब वो घर में रह रहा है, उसके यहाँ है, ये उसकी पत्नी ही खड़ी है, तो क्या उसका घर में पोस्टल बैनर पकड़ाएगा तो गलत काम थोड़ी हुआ।
नहीं नहीं नहीं, बाहर अगर प्रचार में पत्नी के साथ अगर जाते हैं तो उन पे कार्रवाई हो सकती है।
हाँ बिल्कुल। अगला सवाल है अनवर अली का, क्या लिखे हैं?
ज्ञानेंद्र वोट देने के बाद मैं मतगणना जो मशीन जाती है उस रास्ते में छेड़छाड़ कर दिया जाता है।
तो,
मतलब ध्यान देने के लिए बोल रहे हैं कि जो मशीन जाती है EVM को रास्ते में छेड़छाड़ कर दी जाती है। बहुत अच्छा से सर बताएंगे कि EVM को कैसे पैक कर दिया जाता है।
तो देखिए, हाँ अब देखिए इसके बारे में हम विशेष रूप से बता देते हैं कि रास्ते में आपको भय लगता है कि EVM के साथ छेड़छाड़ होगा तो यह बिल्कुल गलत है। आपको जैसे ही वहां पर मॉक पोल होता है तो मॉक पोल के बाद में EVM को सील कर दिया जाता है अंदर से, और बाहर से एकमात्र क्लोज बटन ही दिखता है। और जब वहां पर मतदान खत्म हो जाते हैं तो क्लोज बटन को क्लोज कर दिया जाता है, और क्लोज करने के बाद में कोई छेड़छाड़ नहीं होता है बंधु।
होता है, हो ही नहीं सकता।
अब छेड़छाड़ करने के लिए फिर से सीआरसी करना होगा, तो सीआरसी करने पर जो भी किया गया वो खत्म हो जाएगा, और जो सील किया गया है सील को भी बंधु तोड़ना पड़ेगा। इसलिए छेड़छाड़ की कुछ बात ही नहीं होती है।
और आपको बता दें कि सील जो करता है वहां पर आपके पोलिंग एजेंट का भी साइन होता है उस पर।
साइन होता है तो अगर मान लीजिए कि पोलिंग एजेंट के साइन को हटाएगा तो सीलिंग जो है फट जाएगा, टूट जाएगा, तो फिर साइन कौन करेगा?
हाँ। छेड़छाड़ नहीं हो सकता है।
इसलिए सरकारी कर्मचारी खास करके कभी EVM के साथ छेड़छाड़ नहीं करता है, क्योंकि उसको रहता है कि हम शांतिपूर्ण से इलेक्शन कराएं, शांतिपूर्ण से इलेक्शन कराएं और शांतिपूर्ण से घर चले जाएं और हमारी नौकरी बची रहे।
हाँ। और नौकरी चला जाएगा।
इसलिए ऐसी शंका मत कीजिए, क्योंकि शंका का घर जो है बड़ा खराब होता है। आप अपने मतदाताओं को विशेष रूप से अपना ढंग से समझाइए, मत गिरेगा तो निश्चित है कि आपको जीत होगी।
अनवर अली जी समझ गए होंगे पूरी बात।
हाँ, अनवर अली जी पूरी बात समझ गए होंगे। और फिर राजू कुमार जी का आपने सवाल ले लिया है।
हम्म।
सर मेरा आधार कार्ड में जन्म तिथि कुछ और है और वोटर कार्ड में कुछ और है, तो मेरा नॉमिनेशन रद्द हो जाएगा? स्कूल सर्टिफिकेट और आधार कार्ड में कुछ और है, इसके बारे में तो जवाब दे दिए हैं।
सवाल सिर्फ घुमा फिरा के वही है, जवाब दे ही दिया है, कोई दिक्कत कोई दिक्कत और रद्द नहीं होगा कभी नहीं।
जो भी चीज है वह Voter_list से आपको करना है, कोई नॉमिनेशन फेल नहीं होगा। समरेश कुमार जी लिखते हैं, अब है जी जाति प्रमाण पत्र नैहर का होना चाहिए कि ससुराल के प्लीज।
नैहर। दोस्त सम, समरेश जी दोस्त मैं आपको बता दूं, जाति प्रमाण पत्र न नैहर से मतलब है न ससुराल से, सिर्फ पिता का नाम से होना चाहिए। आप कहीं से ही बनवाइए, अब जाहिर सी बात है पिता के नाम से तो फिर
तो वहां पर तो दो ऑप्शन रहते हैं सर, पिता का भी नाम लिखने के लिए, पति का भी नाम लिखने के लिए।
पति का नाम नहीं लिखना है,
पति का नाम नहीं लिखना है और जाति प्रमाण पत्र वैसे ही सीट पर चाहिए जो अनारक्ष आरक्षित है, आरक्षित सीट पर ही जाति प्रमाण पत्र चाहिए, अन्यथा नहीं चाहिए।
आरक्षित सीट है। आज एक बात और बता दें कि कोई जरूरी नहीं कि लेटेस्ट छः महीना का ही चाहिए, एक साल पुराना भी जाति प्रमाण पत्र चल रहा है। और हमने निर्वाचन आयोग के अधिकारियों से बात की है, बोले पुराना जाति प्रमाण रहने से कोई माने फर्क नहीं पड़ेगा।
इधर आदित्य अजीत कुमार लिखते हैं, किसी भी गलती का अभी एफिडेविट अलग से देना होगा क्या सर?
एफिडेविट अलग से दे। देखिए गलती का एफिडेविट, अगर आपका नाम उम्र सब अगर गलती है तो एक ही एफिडेविट में बना देंगे।
अंकित हो ही रहा है, वही हो रहा है, कोई अलग से देने की आवश्यकता नहीं है।
हाँ हो ही रहा है, अलग अलग से नहीं, हर का अलग अलग नहीं,
जितने भी एफिडेविट देना है उस सब सोच समझ के बनाएगा, उसी एफिडेविट में सब कुछ आ जाता है।
सब कुछ आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा।
चलिए अगला सवाल है अनिकेत कुमार जी का, सर हमको एक जानकारी चाहिए, इस बार वोटर कार्ड नया बनवाए हैं और मेरा वार्ड में नाम आ गया है, उस पर नॉमिनेशन हो या होगा या नहीं?
बिल्कुल होगा, आपका वार्ड में नाम आ गया है तो वोटर कार्ड नहीं भी रहेगा फिर भी आपका नॉमिनेशन होगा, तो आप एकदम निश्चिंत रहिए नॉमिनेशन का।
पिंकू यादव जी लिखते हैं, सर हमको ग्राम पंचायत सरपंच का चुनाव लड़ना है, उसमें विरोधी से कैसे आगे निकलना है इसका सुझाव दें।
सुझाव दीजिए। आप आ, पिंकू जी आप देख रहे थे कि आप जीत आपकी सीरीज देख रहे हैं, तो उसमें एक अलग से भी बनाया हुआ है कि विरोधी अगर मजबूत हो तो कैसे हम उस पर विजय प्राप्त करें, तो इस, इस मतलब ऐसे बताना संभव नहीं हो।
हम्म।
वीडियो में आप जाइए, अब आज भी वीडियो डाली जा रही है, जीत
आज भी वीडियो डाली जा रही है, देखिए तो देखिएगा वार्ड कमिश्नर के लिए ही बनाया गया है, वार्ड सदस्य कह सकते हैं उनके लिए, लेकिन आपके लिए भी वो काम आएगा।
काम आएगा,
और रही बात है कि हम विरोधियों को, तो विरोधी से आप काहे लड़िएगा बंधु, इस समय मतदाताओं को अपनी ओर आकर्षित करना है, मतदाताओं से विचार रखिए।
आकर्षित कीजिए।
आपके बारे में गलत अगर कुछ निकाला जा रहा है तो मतदाताओं से कहिए कि हम क्या है नहीं है, हम लोग एक ही जगह के रहने वाले हैं,
देखिए सबसे बड़े अपनी बात मजबूती से रखना वही है। और
मजबूती से रखिए। और धर्मेंद्र कुमार जी लिखते हैं, मैं दस नंबर वार्ड से चुनाव लड़ रहा हूं तो प्रस्तावक ग्यारह नंबर से बना सकता हूं।
प्रस्तावक धर्मेंद्र जी बिल्कुल नहीं। आप अगर आप, आप भले ग्यारह नंबर में चुनाव लड़ सकते हैं, बारह में लड़ सकते हैं, तेरह में, एक में, दो में, लेकिन प्रस्तावक अब जिस वार्ड से चुनाव लड़ेंगे उसी वार्ड से होना चाहिए,
कहने का तात्पर्य हुआ कि जिस वार्ड से आप चुनाव लड़ना चाह रहे हैं या लड़ रहे हैं उसी वार्ड के वार्ड प्रस्तावक भी होना चाहिए, गवाह भी होना चाहिए।
गवाह भी होना चाहिए।
चलिए अगला सवाल है, एक सवाल आया है सर सुबह सुबह फोन पर कि सर मैंने वार्ड से Namankan किया और प्रस्तावक जो है वह एक किसी पंच का भी बन गया है, तो क्या हमारा नॉमिनेशन रद्द हो जाएगा?
हम्म जी, दोनों का नॉमिनेशन रद्द हो जाएगा।
यानी कि दोनों का नॉमिनेशन रद्द हो जाएगा। तो बहुत ही सोच समझ कर इस पर कार्य करने की जरूरत होती है और लगातार आपके लिए हम आपको समस्याओं से जुड़े हुए सीरीज चलाते रहते हैं। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।
तब तक के लिए एक एक सवाल मैं और बता दूं, लोग हमेशा पूछते हैं ना कि सर एनआर का मतलब क्या होता है, तो <laughs> बता देते हैं एनआर का मतलब होता है नाजरी रसीद।
हम्म।
तो यह जानकारी मुझे लगता है कि मुकम्मल हो गई होगी।
अब पर्चा भी लोग कहते हैं कि पर्चा कटवाने जा रहे हैं,
पर्चा कटवाने जा रहे हैं, उसका मतलब नाजरी रसीद उसको कहते हैं एनआर का मतलब।
तो चलिए फिर लेते हैं इजाजत।
अब हमें इजाज़त दीजिए। देखिए आप
तो देखिए जो भी चीज है आप CommentBox के माध्यम से पूछ सकते हैं, जान सकते हैं, आपके लिए हम प्रयासरत रहते हैं। लेकिन कहना है कि हमेशा तीन महीने से हम लोग प्रयासरत हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप जितने भी लोग हैं जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और देखते रहिए।
अब दनादन आप एकदम किसी तरह से सब्सक्राइब वाला बटन दबा दीजिए और लाइक जरूर कीजिएगा, तो हम इसी तरह से आपको जानकारी देते रहेंगे। तब तक के लिए अगले रविवार को फिर मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।
मातरम।